नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। हम बात करते हैं किसान आंदोलन की। एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है कि ये Congress के सांसद हैं Ravneet Singh bittu लुधियाना से, उन्होंने खुलासा किया है कि इस मूवमेंट को गुंडों ने हाईजैक कर लिया है, इसमें असामाजिक तत्व जुड़ गए हैं। जिस तरह से खालिस्तान के खालिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद के जो नारे लग रहे थे, उसमें आशंका जाहिर हो रही है कि ये भी, इसमें भी कोई शक नहीं है कि ये जो है हाईजैक कर दिया गया। जैसे सीएए के विरोध में जो है ये पूरा का पूरा मूवमेंट हाईजैक हो गया था इसी पैटर्न पे, क्योंकि विपक्ष का कोई मुद्दा नहीं है, वो ये सरकार का ध्यान भटकाने के लिए और विदेशी ताकतों से मिलकर के इस तरह से जो षड्यंत्र रचा। हमारे साथ जुड़ रहे हैं राजनीतिक विशेषज्ञ Pawan Tyagi जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, आप किस तरह से लेते हैं, जैसे कि लुधियाना के सांसद हैं, Congress के सांसद हैं, बड़े नेता हैं, उन्होंने आज इस तरह से जो है बयान दे दिया, आप किस तरह से लेते हैं इस बात को?
देखिए, ये जो मूवमेंट है, किसान विरोधी जो आंदोलन चल रहा है, ये बिल का विरोध करने के नाम पर बिल का विरोध कर रहे हैं, ये Punjab से शुरू हुआ और Punjab से ये दो महीने से चल रहा है। Punjab ने बाकायदा विधानसभा में प्रस्ताव पास किया कि हम Punjab में इस नए बिल को लागू नहीं करेंगे। उसके बावजूद भी कोई किसान इस आंदोलन के लेकर के शांत नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वहीं ऐसा कुछ देखने को मिला था कि फिर से पाकिस्तान के इशारे पर कुछ एजेंट खालिस्तानी जो मूवमेंट है उसको दोबारा से चलाना चाहते हैं। आतंकवादी यहाँ पाकिस्तान में बैठे हैं, वो उनके जो एजेंट यहाँ Punjab में बैठे हैं, उनको ये अपना मूवमेंट दोबारा चलाने के लिए किसानों को साथ में लाकर और भड़काकर, भावनाओं को भड़काकर सरकार के विरुद्ध और देश विरुद्ध गतिविधि में उनका इस्तेमाल करना चाहते हैं। ये वहां से चला और कैप्टन अमरिंदर सिंह, क्योंकि Congress के हैं, उन्होंने ये ढिलाई करी कि उनको वहां से delhi जाने को कहा और delhi आ रहे थे जब खट्टर सरकार ने उनको रोका Haryana बॉर्डर पर, तो किस तरह से एक गैर जिम्मेदाराना हरकत Congress के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने की कि जब वो फोन पे बात करने की कोशिश कर रहे थे तो ग्यारह बार मुख्यमंत्री कहते हैं खट्टर साहब कि फोन मिलाया गया और उन्होंने फोन नहीं उठाया, मतलब कोई सहयोग नहीं करेंगे। और वो जो वहां राजनीति कर रहे थे, ये जो है खालिस्तानी फोर्स के लोग, उनको delhi भेजने के लिए एक तरह से Congress का समर्थन रहा, क्योंकि अगर वो चाहते तो शुरुआत में जो कुछ सैकड़ों लोग चले थे उनको Punjab में ही रोक सकते थे, गिरफ्तार कर सकते थे, नहीं किया। और वो मूवमेंट होते होते फिर उसमें सोशल मीडिया और बाकी विदेशी एंगल भी जुड़ा, और जब delhi के बॉर्डर तक वो पहुंच गए, उस समय जब उनको रोकने के लिए खट्टर सरकार ने कोशिश की कि वाटर कैनन डाला गया, उनके ऊपर पुलिस ने हल्का बल प्रयोग किया, तब Congress सबसे ज्यादा चीख रही थी कि देखिए किसानों के ऊपर अत्याचार हो रहा है।
ये सरकार समझ रही थी कौन लोग हैं, कौन इस मूवमेंट के पीछे हैं, उनकी मंशा क्या है। वो इस बिल के विरोध में नहीं है, ना वो बिल को समझना चाहते हैं, वो केवल एक बहाना है कि ये बिल वापस लिया जाए, मंडियों को बहाल किया जाए। यही Congress थे जो सत्तर साल जिन्होंने शासन किया, किसानों की दुर्दशा रही और ये कहते थे कि ये मंडी खत्म कर दी जाए, इस पे दलाली होती है। आज ये कह रहे हैं मंडी बहाल की जाए। मतलब इनको ऐसा मुद्दा चाहिए जिससे कि आम किसानों को ये दिखा सकें कि हम तुम्हारे हितैषी हैं। अब जो ये Congress के सांसद ने खुलासा किया है, ये लुधियाना से सांसद हैं, ये बहुत बड़ी बात है कि ये जो Ravneet Singh बिट्टू हैं, ये Congress के सांसद खुलासा कर रहे हैं कि ये जो आंदोलन है इसके पीछे खालिस्तानी लोग हैं, खालिस्तान की मांग करने वाले, इसमें सीए का विरोध करने वाले लोग जुड़ गए हैं, इसमें कुछ यूनिवर्सिटीज, उनका इशारा जेएनयू की तरफ और एएमयू की तरफ है, वो लोग जुड़ गए हैं। और उन्होंने खुलासा करते हुए कहा कि ये जो पूरा आंदोलन है, जो आज टीकरी बॉर्डर पर लोग बैठे हैं, इसको हाईजैक कर लिया है Punjab के कुछ गुंडों ने। और वो कह रहे हैं, इतनी बड़ी बात बोल रहे हैं कि मैं उनको पहचानता हूं व्यक्तिगत तौर पर, कुछ गुंडों को, तो मैं Punjab जाएंगे तो उनको देख भी लूंगा, लेकिन इस समय उन्होंने Amit Shah से गुहार लगाई है कि इस आंदोलन को तुरंत वो कंट्रोल में करें। और ये जो गुंडा तत्व हैं, ये जो खालिस्तान के समर्थक हैं, ये जो सीए के विरोधी लोग वहां शामिल हो गए हैं, जो शाहीन बाग के लोग वहां शामिल हो गए हैं, जो जेएनयू एएमयू के लोग वहां शामिल हो गए हैं, ये एमपी Congress के होते हुए ये Amit Shah को कह रहे हैं कि इसको मूवमेंट को तुरंत कंट्रोल में करो, वरना ये पूरे देश में आग लगा देंगे। ये बहुत बड़ा खुलासा है। मैं कहना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि पूरा देश ये इन सांसद की बात को समझे। मेरी अगर आप फेसबुक की पोस्ट देखोगे, मैं पिछले एक सप्ताह से जो अंदर की खबरें मेरे पास आ रही हैं, पत्रकार बंधु मेरे बता रहे हैं, जो मेरे सूत्र बता रहे हैं, ये भी यही बता रहे थे कि ये जो आंदोलन के नाम पर किसानों को भड़काकर, इसमें सारे वही लोग हैं। पूरे देश में खेती होती है, पूरे देश में आंदोलन नहीं है, पूरे Haryana या यूपी में आंदोलन नहीं है। Haryana के आप देखिए कुछ सौ ये कांग्रेसी कार्यकर्ता इकट्ठे हैं। जो यूपी के आप बता रहे हैं कि गाजीपुर बॉर्डर पे बैठे हैं, गिनती के पचास लोग नहीं हैं। कौन है वो? चंद्रशेखर और रावण, जो उसने वो बना रखी है भीम सेना, वो भीम सेना के ही किसान मोर्चे के लोग हैं। जो वो राकेश टिकैत है वो प्रवक्ता है उनका, और प्रवक्ता है, ये उसी तरह के लोग हैं। और ये केवल और केवल मूवमेंट चल रही है विदेश में बैठे हुए कुछ लोगों से, जिन्होंने, आप देखिए मेधा पाटेकर, इसकी एंट्री होना, शाहीन बाग की दादियों की एंट्री होना, खालिस्तान के नारे लगाना, खालिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगना, ये कोई आम घटना है? ये देशद्रोह है। और देशद्रोही यदि इसमें शामिल हैं तो उन देशद्रोहियों को आप देखिए कि एक तरफ Congress का एमपी जो खुद लुधियाना से सांसद है, वो आरोप लगा रहे हैं, और वो आरोप नहीं खुलासा कर रहे हैं कि इसमें असामाजिक तत्व हैं। और delhi में क्या हो रहा है? delhi में और गाजीपुर बॉर्डर में मैंने यूपी में देखा है कि वो कांग्रेसी लोग उनको भोजन करा रहे हैं घर से बनवा बनवा के होटलों से, उन्हें चाय पिला रहे हैं, उनके लिए बिस्तरे लगा रहे हैं। तो मैं पूछना चाहता हूं Rahul gandhi, sonia gandhi जी, आपका यह दोहरा चरित्र कब जाएगा? देश के साथ खिलवाड़ करना कब बंद करोगे? आप एक तरफ सीएए के विरोध में लोगों को सड़कों पर लाने की बात करते हो, फिर जब वो आग लग जाती है delhi में तब आप कहते हो हमारा कोई लेना देना नहीं है। delhi के केजरीवाल बैनर पोस्टर लगाकर कहते हैं किसानों आपका स्वागत है, रसोई चल रही है आपकी रसोई। और ये बहुत भयंकर खेल चल रहा है। जब Congress के एमपी ये खुलासा कर रहे हैं तो मैं Amit Shah जी से मांग करूंगा कि इन एमपी को बुलाएं, और जब वो कह रहे हैं कि मैं पहचानता हूं कौन कौन गुंडे हैं, उनसे पूछें कि ये कौन गुंडे हैं भाई, किस पार्टी के हैं, और उनको पकड़े और तुरंत पूछताछ करे। लेकिन मैं जान रहा हूं कि इस समय जो हजारों की भीड़ इकट्ठी कर दी है बॉर्डर एरिया में, ये सोची साजी एक सोची समझी राजनीति है, रणनीति है उनकी कि इस भीड़ में आतंकवादी बैठे भी रहेंगे तो पुलिस पकड़ने आएगी तो कहना किसान को ले जा रही है पुलिस। और इसलिए उनको भीड़ के बीच में बिठाकर वहां से बाकायदा पूरी मीडिया की भी इनकी टीम है, सोशल मीडिया की टीम एक्टिव है, और ये भड़काने में लगे हैं किसानों को। ये बहुत ही खतरनाक हो रहा है। और ये जो सांसद ने खुलासा किया है कि पूरे देश में आग लगा दी जाएगी, इसका मतलब यह है कि योजना बहुत बड़ी है और कांग्रेसियों को पता है, इसका मतलब sonia gandhi, Rahul gandhi को पता है पूरे देश में कुछ तैयारी चल रही है। और ये तैयारी किसके इशारे पे चल रही है, मैं पहले बोल चुका हूं, क्योंकि पाकिस्तान में, पीओके में उनकी अपनी राजनीति के कारण हलचल चल रही है, वहां तख्ता पलट की बात चल रही है। और इसीलिए इमरान खान नहीं चाहता कि वहां तख्ता पलट हो तो भारत के अंदर यहां सब कुछ शांत रहे, पीओके कब्जा ना लें, और इसलिए अपने एजेंटों को उन्होंने सक्रिय किया है। इसमें आप देखना, जो लोग ये कह रहे हैं कि सरकार तुरंत फैसला क्यों नहीं ले रही है, मुझे जो मेरे सूत्रों ने बताया है कि सरकार सब पे निगरानी रखे हुए है कि इस मूवमेंट में कौन-कौन असामाजिक तत्व हैं, कौन इसमें खालिस्तानी लोग हैं, किन-किन देशों से फंडिंग आ रही है, इन सबकी निगरानी की जा रही है। लेकिन जैसा हमने सीएए के विरोध में देखा कि लगभग डेढ़ करोड़ रुपया कैश मदद के लिए आया, अब आप देखिए कैसी मदद हो रही है। ये जो किसान हैं इनके लिए बिस्तरा प्रोवाइड कराया जा रहा है। कहां से आ रहे हैं ये बिस्तरे? delhi के आसपास के लोकल लोग इनको प्रोवाइड करा रहे हैं। और ये वो लोग हैं जो सीए के विरोध में delhi की सड़कों को घेर कर बैठे थे। आज वो भंडारा चला रहे हैं। कहां से? वहीं से जहां से वो शाहीन बाग की बैठी हुई महिलाओं को पांच सौ रुपये पर डे और दो टाइम की बिरयानी खिला रहे थे। वही लोग हैं। उस समय delhi पुलिस ने खुलासा किया है कुछ समय पहले कि उसमें पीएफआई है, उसमें एक दो मूवमेंट और है जो एएमयू से चलती है। ये एएमयू से चलने वाली मूवमेंट, ये जामिया से चलने वाली मूवमेंट, ये पीएफआई की मूवमेंट आज पूरा इस आंदोलन को चला रही है। ये सांसद का खुलासा बहुत चौंकाने वाला है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं इस चैनल के माध्यम से कि देश के किसान चेत जाएं। जो इसमें निर्दोष लोग हों, जिनका कोई भी देश विरोधी गतिविधि में ना तो कोई रुचि है, ना वो कुछ भाग लेना चाहते हैं और देशभक्त लोग हैं, वो तुरंत इस आंदोलन को छोड़ के चले जाएं। कल को ऐसा ना हो कि कुछ गड़बड़ हो, जैसा कि सांसद कह रहे हैं कि पूरे देश में आग लगाने की योजना है, तो आप भी कुछ इन असामाजिक तत्वों के लपेटे में आ जाएं और आप भी देशद्रोही कहलाएं। तो ये बहुत बड़ा खुलासा है और इस पे तुरंत सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। और सांसद जी को तो मैं धन्यवाद कहता हूं कि कम से कम एक कांग्रेसी में इतनी हिम्मत हुई कि जिसने खुलेआम स्वीकार किया कि इसमें असामाजिक तत्व हैं और खालिस्तानी लोग हैं, सीए के विरोधी लोग साजिश कर रहे हैं।